नगरिये निकाय चुनाओं में मतोखी गड़ना 13 माई के दिन होना सुनिचित किया गया है जिलाने वासे नदकारी ने मत कड़ना की पूरी रूप प्रिकागो किस तरीके से विस्तत रूप से तयार किया है आई आपको भी दिखाते हैं बता दे कि पूरे उत्तर प्रदेश में नगरिये निकाय चुनाओं को दो चर्णों में संपन कराए गया था पहले चार्ड कामतान 4 माई के दिन हुआ था और दूसरे चार्ड कामतान 11 माई के दिन संपन कराए गया वही निर्वाचन आयोग की ओर से मतों की गर्णा की दिती 13 माई रखी गई है मतों की गर्णा के लिए प्रसासन की ओर से तयारियां पूर डिल कर ली गई है जन्पत के जिरा निर्वाचनत कारी अविनास सिंग ने जानकारी देते हुए बिस्तत रूप से बताया है कि मतों की गर्णा के लिए प्रसासन की ओर से विवस्ताएं चाक चौबंद कर दी गई है रूप रेका तयार कर ली गई है उन्होंने जानकारी देते हुए पताया कि मतों की गर्णा जनपत की 6 तैसीलों में इस देद ब्लोक और बिध्याले में होगी नगरीय निगाय चुनाओं के लिए 13 माई की दिन सुबह 8 बजी से मतगर्णा प्रारंब होगी जिले में एक नगरपाल का और नो नगरपंचायतों पर अध्यच पद और बाट के सवासदों के पदों पर हुए चुनाओं के मतों की गर्णा होगी मतगर्णा को संपन कराने के लिए 840 कर्मियों को लगाया गया है इतना ही नहीं 108 टेबलों की 10 अध्यच 146 सवासद पदों के मतों की गर्णा होगी बिस्ता दूप से जानकारी देते हुए चिला निर्वाचन अध्कारी अबनास कस नसीन ने क्या कुछ कहा जरा आप भी सुनिये देखे जनपद में एक नगर पालिका परिशद और नो नगर पंचायतों में मत गर्णा के लिए जनपद के छे तसीलों में अलग अलग मत गर्णा अस्तर निर्धारित किया गया है और वहाँ पर सारी तैयारियां जो है राजिनिर्वाचन अध्की निर्देशा नुसार पूंड की गई है मतगणना असल पर पहले से ही स्टांग रूम बनाया गया है जहां पर की मतपेटिकाएं रखी हुई हैं निर्वाचल के बाद से और वहां सुरक्षा के फुक्ता इंतिजाम किये गये हैं मतगणना के लिए उन्हीं के जो निर्धारित हॉल है या बड़े कक्ष हैं वहां पर हम लोगों ने टेबल्स लगा करके बैरिकेटिंग किया है बैरिकेटिंग इस हिसाब से किया है कि जो भी हमारे उमीदवार हैं उनके उनके और उनके गड़ना भिकरताओं के बैठने के ल जुकम और वीडियो ग्राफी की भीवस्था कियागल मतगरना कार्विको का Скशन के लिए वर्य इंटिकार से लिए प्रतेक मतगरना अस्तर की शांती शद्शा विए लिए अलग-अलग हमने अपने अस्तर से भी जो है एक-एक मेजिस्टेट की अलग सितेनाती की है जो आहां पर रह करके गड़ना कार्मिकों की आवाजाई जन्पद में जो धारा 144 लगी है उसका अनुपालन और सुरक्षाता सांतिबस्ता बनाय रखने का जिमिदारी निभाएंगे मत गड़ना समंदी जो समस تयारिया है राजी निर्वाचन आयोक कि नितर सानूसा रहा है कि उन लोग का ग्यापन आया है ग्यापन लोगों ने दिया है ग्यापन में भी मुखे रूप से यही बाते रखी गई थी कि सुरक्षा के लिए निस्पक्षता और सांतिपुल मतिगर्णा की समस्तयारी की जाए वह हम लोग राजनिरवाचन आयोग के निर्देशा अनुसार पहले से सारा इंतिजाम कर रहे हैं बाकी जो सुझाव है जो राजनितिक दलों के भी उमिदवारों के भी उसके अनुसार हम लोग जो राजनिरवाचन आयोग के निर्देश हैं उसके अनुपालन करते हुए पूरी तैयारी और पूरा इंतिजाम कर रहे हैं